नमस्कार किसान भाइयों, मैं मनोज फिर से हाजिर हूं आपके अपने YouTube channel agarioma में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे ageti bhindi लगाने का सही समय क्या होता है और भिंडी किन खेतों में लगानी चाहिए, बेसल डोज के साथ साथ हमें कौन कौन से फर्टिलाइज़र यूज करने चाहिए और भिंडी में कौन कौन सी ageti variety लगानी चाहिए जिससे ज़्यादा उत्पादन हो सके, साथ ही साथ यह बीमारियों से भी बची रहे। किसान भाइयों, अगर आप ageti bhindi जनवरी महीने में लगाते हैं तो आप बहुत ही बढ़िया इनकम कर सकते हैं और आप इसे सितंबर तक आसानी से ले जा सकते हैं। किसान भाइयों, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन जानकारी आपको मिलती रहे। तो बात करते हैं किसान भाइयों, सबसे पहले पॉइंट पर ageti bhindi लगाने का सही समय क्या होता है। किसान भाइयों, हमारे देश के अंदर ageti bhindi की बुआई दिसंबर महीने से लेकर फरवरी महीने तक होती है। अगर हम अपनी बात करें तो किसान भाइयों, हम उत्तर भारत में रहते हैं, यहाँ पर ठंड ज़्यादा पड़ती है और पाला भी पड़ता है। ऐसी एरिया में साधारण विधि से बिना क्रॉप कवर के आप 20 जनवरी से अपने खेत के अंदर भिंडी के बीज की बुआई कीजिए, क्योंकि 20 जनवरी से बुआई करने के बाद लगभग 8 से 10 दिन में जर्मिनेशन हो जाएगा। तब तक दिन का जो टेम्परेचर होगा वो बढ़िया हो जाएगा, सामान्य हो जाएगा और पौधे जर्मिनेशन के बाद बहुत ही अच्छे ग्रोथ करेंगे। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट पर किसान भाइयों, खेत का चयन। किसान भाइयों, भिंडी की बुआई आप किसी भी खेत में कर सकते हैं, किसी भी मिट्टी में कर सकते हैं, लेकिन आप ageti bhindi की बुआई करते हैं तो या करना चाहते हैं तो ज़्यादा लंबे समय तक इसे ले जाना चाहते हैं तो आपको मजबूत मिट्टी चाहिए। जिस खेत की उर्वरा शक्ति ज़्यादा हो उन खेतों का ही आप चयन करें। वैसे चिकनी दोमट मिट्टी सबसे उपयुक्त मानी जाती है bhindi ki kheti के लिए। अब किसान भाइयों, बात करेंगे हम तीसरे पॉइंट पर, खेत की तैयारी करते समय कौन कौन से फर्टिलाइज़र डालने हैं। सबसे पहले आप देसी खाद, गोबर की खाद ज़रूर डालें। लगभग 1 एकड़ में 3 से 4 टाली निश्चित तौर पर डालें, क्योंकि भिंडी की फसल को ज़्यादा ताकत की आवश्यकता होती है, इसे लंबे समय तक चलना पड़ता है। कई दफ़ा आप बहुत सारे खेत के अंदर देखे होंगे कि भिंडी की फसल लगाने के बाद जर्मिनेशन तो हो जाता है, लेकिन वह ग्रोथ नहीं कर पाता है, वहीं पर वह रुक जाता है तथा उससे ज़्यादा हम उत्पादन भी नहीं ले पाते हैं। तो किसान भाइयों, आप ज़रूर देसी खाद का प्रयोग करें। यदि हम रासायनिक खाद की बात करें तो प्रति एकड़ के हिसाब से 2 बोरी सिंगल सुपर फास्फेट, 1 बोरी DAP, 1 बोरी MOP और आधा बोरी यूरिया, साथ में 5 kg sulphur 90% वाला। इन सब खादों को अच्छे से मिलाकर अपने खेत के अंदर डाल सकते हैं या डाल दें। साथ ही साथ खेत की मिट्टी को आप भुरभुरा बना लें। अब हम बात करेंगे किसान भाइयों चौथे पॉइंट पर, किस विधि से भिंडी की बुआई करें। बहुत से खेत के अंदर किसान भाइयों कियारी बनाकर पुरानी पद्धति से ही भिंडी की बुआई कर देते हैं। पुरानी पद्धति से आप ज़्यादा उत्पादन नहीं ले सकते हैं और लंबे समय तक अपनी फसल को भी नहीं चला सकते हैं। आप इस नई विधि से बुआई करें। सबसे पहले ट्रैक्टर या फावड़े की सहायता से मेड़ बना लीजिए। मेड़ से मेड़ की दूरी 12 इंच रखें। इसी मेड़ पर दोनों तरफ भिंडी के बीज लगाएं। पौधों से पौधों की दूरी 4 से 5 इंच या अधिक से अधिक 6 इंच रख सकते हैं। अब किसान भाइयों बात करते हैं हम छठवें पॉइंट पर, अगेती वैरायटी कौन कौन सी आपको लेनी है। किसान भाइयों अगेती भिंडी की बहुत सारी वैरायटी हैं, आप अपने एरिए के मार्केट में जाकर देख सकते हैं और अपनी जलवायु के आधार पर ही बढ़िया वैरायटी का चुनाव करें। हमारे यहाँ एडवांटिका कंपनी की राधिका नव्या BRO 6 HO 102 variety ही बहुत बढ़िया मानी जाती है। अब किसान भाइयों बात करेंगे हम सातवें पॉइंट पर, बीज उपचार और सिंचाई। किसान भाइयों एक किलो बीज के लिए आप 2 ग्राम कार्बेंडाजिम को मिलाकर अच्छी तरीके से बीज उपचार करें। पहली सिंचाई किसान भाइयों आधे मेड़ तक ही पानी लगाएं, जिससे बीज का जर्मिनेशन अच्छा हो सके। किसान भाइयों यह थी अगेती भिंडी की बुआई की जानकारी। वीडियो को लाइक करना न भूलें। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।